चलिए आज बात करते हैं, आखिर क्या है Anant अंबानी और Radhika मर्चेंट के प्री वेडिंग फ़ंक्शन की हस्ताक्षर सेरेमनी। जानते हैं इसका महत्व क्या है? देश का जाना मानी हस्तियों में से एक अंबानी परिवार एक बार फिर सुर्खियों में है। जी हाँ, इस बार उनके सुर्खियों में आने की वजह उनका कोई बिजनेस या प्रोजेक्ट नहीं, बल्कि मुकेश और नीता अंबानी के छोटे बेटे Anant अंबानी की शादी है। पिछले कुछ दिनों से Anant अंबानी और Radhika मर्चेंट के प्री वेडिंग रस्में पूरे ज़ोर शोर से चल रही थी और पूरे जामनगर में इसकी अलग ही धूम दिखाई दे रही थी। एक मार्च से तीन मार्च तक अलग अलग रस्में शुरू होने लगी और उसमें देश के नामी गिरामी हस्तियाँ शामिल हुई। अंबानी परिवार ने सभी मेहमानों का भव्य स्वागत तो किया ही और हर एक गुजराती रस्म को पूरे विधि विधान से निभाया। इन सभी रस्मों में से एक रस्म थी हस्ताक्षर सेरेमनी, जो बेहद खास थी। इस रस्म के बारे में सुनने के बाद इसे पूरी तरह से जानने की इच्छा हुई। आइए जानते हैं कि ये हस्ताक्षर सेरेमनी होती क्या है। हस्ताक्षर सेरेमनी, जिसे प्रतिबद्धता या रिंग सेवा भी कहा जाता है, आगामी शादी की उचित घोषणा को दिखाती है। यह एक आनंददायक अवसर माना जाता है, जहाँ होने वाली दुल्हन और दूल्हे के परिवार के सभी लोग उपहार और कुछ विशेष शब्दों का आदान प्रदान करने के लिए एक साथ मिलते हैं। समारोह में नियमित रूप से शामिल जोड़े के बीच अंगूठियों का आदान प्रदान भी शामिल होता है, जो एक दूसरे के प्रति उनके दायित्व का प्रतिनिधित्व करता है। Anant और Radhika के विवाह पूर्व समारोह की एक रस्म हस्ताक्षर समारोह उनके जीवन में एक नई यात्रा की शुरुआत का प्रतीक है। जामनगर टाउनशिप मंदिर परिसर में आयोजित यह कार्यक्रम उनके मिलन और एक साथ एक नए अध्याय की शुरुआत का प्रतीक है। हस्ताक्षर समारोह के साथ साथ टस्कर ट्रेल्स नामक एक और आउटडोर कार्यक्रम भी आयोजित किया गया, जिसने जोड़े के आसन्न विवाह के आसपास के आनंदमय उत्सवों को और बढ़ा दिया। इस समारोह में जहाँ एक तरफ Radhika मर्चेंट ने खूबसूरत बेज रंग के लहंगे में शानदार दुल्हन की तरह प्रवेश किया, वहीं Anant का एक अलग अंदाज भव्यता और परंपरा का प्रतीक था और उन्होंने समारोह की शोभा बढ़ाई। भारतीय संस्कृति में शादियों को दो लोगों के मिलन के साथ साथ परिवारों और नेटवर्कों का मेल भी माना जाता है। ऐसे में हस्ताक्षर सेरेमनी एसोसिएशन के एक सार्वजनिक बयान के रूप में कार्य करती है, जो कई लोगों के जीवन में एक और चरण की शुरुआत का प्रतीक मानी जाती है। यह दोनों परिवार के सभी लोगों और मित्रों को एकजुट करने में सहयोग करती है।
हस्ताक्षर सेरेमनी का सबसे खूबसूरत हिस्सा परिवारों को करीब लाने की उनकी क्षमता को मापा जाता है। यह दो परिवारों को सहयोग, सुरक्षा और ऐसे संबंध बनाने का खुला द्वार देता है जो हमेशा कायम रहेंगे। उपहारों के माध्यम से परिवार के सभी लोग भावी जोड़े के प्रति अपना स्नेह और समर्थन व्यक्त करते हैं, क्योंकि वे आगे का जीवन एक साथ बिताने वाले हैं। इस समारोह में बड़ों का आशीर्वाद भी शामिल होता है, जो उन्हें और मजबूत बंधन बनाने में मदद करता है।